नमस्कार साथियों, मैं हूं यशपाल और स्वागत है आप सबका आज की इस मेरी शब्दावली की वीडियो में। तो आओ मिलकर शुरू करते हैं। आज से मैं अपनी vocabulary की वीडियो में इन शब्दों के साथ कुछ मुहावरे यानी इडियम्स भी एक या दो हर रोज़ डिस्कस किया करूँगा, ताकि हमारे English पर अच्छे से पकड़ बने कि हमें सिर्फ शब्दों का ही नॉलेज ना हो, ज्ञान ना हो, हमें मुहावरों का भी हो, ताकि हमें कोई जब भी कोई फ्रेजेस में बात करे तो हमें उन चीज़ों का पता चल सके। तो आओ मिलकर शुरू करते हैं। आज का जो सबसे पहला शब्द है वो है टिमिडिटी। टिमिडिटी का मतलब होता है वो कम, कमज़ोर इंसान जो बहादुर नहीं होता है, डरपोक, उसको क्या बोलते हैं? टिमिड या टिमिडिटी, है ना, भीरुता। ये जो जो कमजोरी है किसी की, कोई डरपोक होता है, उसको क्या बोलते हैं? टिमिडिटी या टिमिड बोलते हैं। अगला शब्द है बू। इसका मतलब होता है किसी का फेवर पाना, किसी का सहयोग पाने के लिए जो हम होते हैं ना, तो उसको क्या बोलते हैं, मतलब प्यार दिखाना किसी को, किसी को लाड करना, प्यार करना, किसी को सपोर्ट करना, इसलिए ताकि कोई आपका आपका सहयोग करे, आपका आपसे प्यार करे, तो उसको क्या बोलते हैं? बू। अगला शब्द है पर्टिनेंट। पर्टिनेंट का मतलब होता है कोई किसी से जुड़ी हुई, किसी से संबंधित कोई चीज़, प्रासंगिक, है ना। जैसे मान लो आप कोई बात कर रहे हो ना, तो जैसे शाम को सब्जी क्या बनेगी, आपने डिसाइड किया कि आज ये सब्जी बनेगी। अब सब्जी बात कर रहे हो तो कोई पर्टिकुलर विशेष प्रकार की कोई सब्जी व्यंजन बनाना है आपने, तो उसी तरह की बातें करोगे। जैसे करोगे अच्छा आज ना खीर बनाते हैं, तो खीर में क्या डालेंगे, गरी भी डाल देंगे, किशमिश भी डालेंगे, है ना, दूध डालेंगे और जो बहुत खोआ डालेंगे, जो जो भी आपके मन में आएगा। तो तो जब आप बात ऐसे अलग से बात नहीं करोगे, जब आप क्या करोगे, आप खीर की बात कर रहे हो तो आप गरी की बात करोगे, किशमिश की बात करोगे, है ना, इसी तरह से अदरक की बात करोगे। तो इससे जब जैसे हम किसी एक विषय से बात करते हैं उसी से जुड़े दूसरे की बात करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? पर्टिनेंट, रेलेवेंट। या अगला शब्द है बाउंस बैक। बाउंस बैक का मतलब होता है, ये फ्रेजल वर्ब है एक तरह का, फिर से उठ खड़ा हो जाना। जैसे मान लो आपने कोई काम किया, उसमें असफल हो गए, पर आपने क्या किया, फिर से लड़ना शुरू कर दिया उसको पाने के लिए, प्राप्त करने के लिए, उसको क्या बोलते हैं? Bounce back. Stumble on. Stumble on का स्टम्बल होता है ठोकर। स्टम्बल का अगर सिंपल स्टम्बल का मतलब बताऊं तो उसका मतलब होता है ठोकर लगना, किसी को ठोकर खाना है ना, ठोकर लग जाती है उसको स्टम्बल बोलते हैं। लेकिन जो फ्रेजल वर्ब है इसका मतलब है, स्टम्बल ऑन का मतलब होता है अचानक से कोई सामने आ जाना, किसी को मिल जाना, है ना। जैसे मान लो अचानक से कभी कभी होता है ना, आप अपने मान लो विचारों में खो हुए कहीं जा रहे हैं, अचानक से कोई सामने आ जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? स्टम्बल ऑन, जिन किसी के साथ सामना हो जाना, आमने सामने। अगला शब्द है स्पेक्टेकुलर। स्पेक्टेकुलर का मतलब होता है बहुत ही प्रभावशाली चीज़, जो इम्प्रेसिव हो, प्रभावित करने वाली हो, उसको बोले ना विशेष हो, उसको क्या बोलेंगे? स्पेक्टेकुलर।
अगला फ्रेज है सेट द टोन. इसका मतलब होता है किसी काम को करने के लिए अपना किसी भी विषय के लिए अपना मन बनाना, मन में विचार धारण करना। ये सोचते हैं कि नहीं, कोई जिसे मान लो किसी को खाना है, खाना खाना है तो उससे पहले खाना खाने का विचार बनाएगा मन में, है ना। किसी को गाना गाना है, गाना गाने का विचार बनाएगा, पढ़ना है तो पढ़ने का विचार। तो किसी भी काम के लिए अपना मन बनाना, उसको क्या बोलते हैं? सेट द टोन. अगला शब्द है इनोक्यूस। इनोक्यूस का मतलब होता है जो किसी चीज़ को हानि ना पहुंचाए, हानि कर, है ना, उसको क्या बोलते हैं? जो अहितकर हो, किसी का हित मतलब हानिकर हो, जो किसी की हानि ना कर पाए, करता हो, उसको क्या बोलते हैं? इनोक्यूस, जो किसी का नुकसान ना पहुंचाए, है ना। अगला शब्द है अपटिक्स या अपटिक। इसका मतलब होता है किसी चीज़ में बढ़ोतरी होना, है ना, ऊर्ध्वगमन होना, उसको क्या बोलते हैं? अपटिक्स। अगला शब्द है क्वेल। क्वेल का मतलब होता है किसी को कुचलना, दमन करना। जैसे होता है ना कि गवर्नमेंट के खिलाफ कोई बोलता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, उसे मतलब जेल में भेज देती है या कुछ ना कुछ उसके आरोप लगा देते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? क्वेल, दमन करना, किसी को कुचलना, दबाना। अगला शब्द है अनग्रेशियस। अनग्रेशियस का मतलब होता है जो इंसान पोलाइट ना होता हो, विनम्र ना होता हो, फ्रेंडली ना होता हो, यानी जो अकड़ के चलता हो, बस उदासीन रहता हो, अपने ही मन में रहता हो, है ना, उसको बोलते हैं। अगला शब्द है नॉन चैलेंट। इसका मतलब होता है ऐसा इंसान जो जो किसी चीज़ से प्रभावित नहीं होता है, ना वो खुश होता है, ना वो दुखी होता है, ना उसी को खुशी में कोई चीज़ मिल, मान लो कोई चीज़ उसको उसकी मर्जी की मिल गई तो वो चिल्लाना लगे, ऐसा भी नहीं होता है। और मान लो उसको उसके मन की चीज़ नहीं मिली तो भी उसको चिंता नहीं होती है, जो मस्त रहता है। जैसे होता है ना, क्या बोलते हैं, बाबा लोग मस्त मलंग रहते हैं, तो इस <laughs> स्थिति को क्या बोलते हैं? नॉन चैलेंट। तो आज के, आओ अब हम इडियम को डिस्कस करते हैं। आज के जो मुहावरे हैं, इडियम हैं, वो है हैंड इन ग्लोव। इसका मतलब होता है कि बड़ी ही घनिष्ठता होना, साठगांठ होना, है ना। जैसे आप वो देखा है ना कि पॉलिटिशियन और उसके बीच होते हैं, क्रिमिनल्स के बीच होता है, तो उसको क्या बोलते हैं? Hand in glove. Glove mean दस्ताने होते हैं, लेकिन अलग से इसकी बात करें, लेकिन ये इडियम है, मुहावरा है पूरा। हैंड इन ग्लोव का मतलब होता है साठगांठ होना, क्लोज एसोसिएशन होना। अगला शब्द है दैट्स द लास्ट स्ट्रा. इसका मतलब होता है किसी को ऐसी बात कह देना जो लास्ट हो। जैसे होता है ना कि दो इंसानों की झगड़ा हो रहा होता है तो कोई एक दूसरे को इतनी कड़वी गाली दे देते हैं ना, फिर सामने वाला कुछ दिन तक तो चुप रहता है, लेकिन जब बोलते हैं ना कि अब तो पानी सर से ऊपर से जा रहा है, तो सामने वाले की ऐसा किसी को कुछ कह देना, इस तरह से किसी की इंसल्ट कर देना, ऐसा कोई एक्शन करना या इंसल्ट करना जिससे सामने वाले का ना रिस्पॉन्स देना, प्रतिक्रिया मतलब मतलब ऐसी प्रतिक्रिया करना ना जिससे सामने वाला आपको प्रतिक्रिया दे। जैसे मान लो आपने किसी ने कोई ऐसा काम किया जाए, इस तरह से सामने वाले की इंसल्ट की कि मजबूर हो गया सामने वाला आपको उसका प्रतिकार करने के लिए, प्रतिक्रिया देने के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं? That's the last straw. जैसे मान लो कोई आपके पास है, आपको बहुत सी देर से बहुत बुरी बुरी बातें बोल रहे हो, वो सुन रहा है सुन रहा है, आपने ना क्या किया, कुछ भी नहीं बोला उसने सामने वाले ने, लेकिन लास्ट में ना आपने उसको चांटा मार दिया। सामने वाले को ना गुस्सा आ गया, उसने बोला देखो अब तो पानी सर से ऊपर के गया ना, उसने भी लगाया खींच के चमाट। <laughs> तो वो जब उसने जो चमाट लगाया ना उसको क्या बोलते हैं? That's the last straw. तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे समाप्त, और मैं लेता हूँ आपसे अलविदा। तो बढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हमेशा उत्साहित रहिए। अपने जीवन का जो भी आपका उद्देश्य है, लक्ष्य है, उसकी ओर बढ़ते रहिए। धन्यवाद।